नमस्कार मैं हूँ अन्पमनूप आप देख रहे हैं दफ़वरदार इस वक्त हम जवलपूर में मौझूद हैं और यह जवलपूर के रामपूर के पास का इलाका है जब हम यहां से गुजर रहे थे तो हमें रोड की किनारे लगी हुई रोड साइड एक सौब दिखाई दी पर इस सौब की अनोखी बात यह है कि यहां पर जितने भी सामान आपको दिखाई दे रहे हैं हम अपने कैमरा परसं से चाहेंगे कि इन सामानों की तरफ थोड़ा सा जोम करके दिखाएं कि जो भी सामान यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं तो यह सारे के सारे सामान क्या होती है और किस तरीके से परियामरण के लिए लाभधायक हैं स्वास्त की लाभधायक हैं इन सारी चीजों की चर्चा करने की कोशिस करते हैं प्रवार दो जो सौब पीपर हैं सबसे पहले तो भाईया अपने नाम को बता दीज़े कि आपना नाम क्या है मेरा नाम सर्मा बहुत तो कहां से हैं आप जबालपूर के ही नाए राजस्तान के अपर राजस्तान से आप पर यह सामान बेचने के लिए यहां पर अवार पास आजाए थोड़ा सा यह हंडी है इसमें सब्जी बना सकते हो तुम्हार को पसंदे जुन्था यह गिलास है यह खफ़ा है यह तवा है जिसमें रोटी बनाओ इसमें रखते हैं यह क्या चीज और वह भी बड़ा मतलब उसी में बड़ा साइज का दाई बौट आर यह तो बाइन पीने के लिए भी इसका कर सकते हैं कर सकते हैं बिल्कुल जो आप जैसे राजस्थान से आये हुए है तो यह जानना चाहेंगी कि यह जो मित्ती हो राजस्थान में मिलती है करिए राजस्थान के लोगं मिट्टी मिगते हैं और बना करके इस इस लिए इतना चल भी नहीं पाईगा जाला सुक्राइं जो ब्लकुल उतना टाइम लगे उस में उलदा है जैसे तब मैं आप रोटी बनाऊंगे वहली तेरी में ने यह बंद करोगे ने सकते हैं अच्छा मतलब धे गरम डेता है गरम तो जल्दी होता है लेकि ठंड़ा लेट होता है अब लोग भी बनाते हैं इसी में इसी में बनाते हैं क्योंकि प्रदूसर्ण अजाई थोड़ा सा इधर आ जाई क्योंकि प्रदूसर्ण लगाता और दिनों दिन बढ़ता चला जा रहा है और जैसा कि हम लोग सब देखते हैं कि लोग बिमार होते जा रहे हैं कंटीनू तो यह मिट्टी के बारतान उससे क्या फाइदर हो रहा है कोई भी बिमारी नहीं है तो आदमी खुद कोई बनेगा इसमें खाने पर और इसके बाद हम बात यह जानना चाहेंगे कि जैसे मिट्टी है तो बहुत दिन तक टिकाओ नहीं हो सकती है अगर गिरेगा तो तूट जाएगा तो लगभग अगर इसको सही तरीके से रखा जाता है तो एक आपका बरतन कितने साल तक उप्यों किया जा सकता है जब तक यह रखना जब तक चलाओगा तब तक चलेका बस नमात अद्हुलने में साफ करना करें तो बस गिरना मात हुआ है प्रोग्लम इसका बड़ा बड़ा जैसे मोबाइल को सेफ्टी से रखते हैं उसी तरह इसको सेफ्टी से रखना परता है और वाकी सारी चीज़े जो धुलने उलने में कोई घिसेगी नहीं ना कोई प्रोग्लम नियागा इससे क्या कारण होता है ज इसके में और कशन के इंदर पका गया है इसको एक को ये गंटे मतलब पूरे 24 दिन दर पकाटे मसिन के अंदर जब जा कि अच्छा आके मार्केट में आता है जिसका कलर भी छूट जाता होगा तो बिल्कुल आप कैसे पोरोगे तो भी कलर नहीं चूटे जा कलर से मेरी क्लर पानी रहेगा हमेशा या घरम भी रहेगा तो घरम भी डालोगे तो भी तंड ही वह गाँ जो घड़े की तरीके से काम चाहिए इसमें भी काई सारी डिजाइनिंग आप लोग भी तो आपके रखना पड़ता होगा बस मैं क्या बोलना हुआ मोबाइल को रखते उसी तरह रख इस तरीके से गाट परहने का इंटर्जाम होता है गाड़ी में रहते हैं गाडी में रहते हैं कि जचुप चुला सब साथ रखते हैं और इन्हीं बरतनों को बेजते हैं काफी सारी जानकारी दीन बरतनों के वारे में साथ परपढ़ने वाले असर के बारे में और इसका क्या आर्थिक मानदान्ड है जो तो इसका गड़्य सूत्र क्या है कि किस तरीके से बनता है कितिने में आप लोग बेज़ते हैं कितना नुकसान नफा होता है आप लोगों को यह सारी जानकारी देने के लिए बहुत-बहु और कुछ कहना चाहें हमारे चैनल के माध्यम से तो कह सकते हैं आप चैनल को आके बढ़ाए और संस्क्राइब करें और हमारे मिठ्टी के समान को एक बार आके यूज देख लो तो पता चलेगा आपको देशवासी उसी दन निवे दने हैं कि मिठ्टी का समान यूज करें तो ये थे हमारे साथ एक भाई साब जो रोट के किनारे राजस्थान से आकर यहां जवलपूर में मिठ्टी के बरतन बेचने के साथ साथ लोगों को इस्तमाल करने की भी जाग रुकता फैला रहे हैं नमस्कार धन्यवाद